Welcome है फ्रेंड्स हमारे YouTube channel three X medical classes में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। तो आइए हम शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, राइट आंसर गेस करें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। Home visits organise main focus निम्न होता है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए इग्नू पोस्ट बीएससी नर्सिंग दो हज़ार सोलह में पूछा गया क्वेश्चन है, गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा, inspection of home environment. Option A यहाँ पे आपका राइट है, inspection of home environment. Explain देख लें। होम विजिट एक फैमिली नर्स कांटेक्ट होता है। जो होम विजिट है ये एक फैमिली नर्स के बीच में एक कांटेक्ट होता है जो आवश्यक नर्सिंग केयर और हेल्थ रिलेटेड एक्टिविटीज़ को प्रोवाइड करने के लिए हेल्थ वर्कर को होम और फैमिली सिचुएशन को एसेस करने के लिए अलाउ करती है। क्वेश्चन नंबर दो है आपके स्क्रीन पर, राइट आंसर गेस करें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। प्रथम नेशनल हेल्थ पॉलिसी निम्न में से कौन से वर्ष बनाई गई थी, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। देखिए कई बार पूछा गया क्वेश्चन है ये, R U H S post B S basic B S C nursing entrance exam दो हज़ार सोलह में पूछा गया क्वेश्चन है और D S S B clinical instructor दो हज़ार सत्रह में पूछा गया क्वेश्चन है। तो गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। प्रथम नेशनल हेल्थ पॉलिसी निम्न में से किस वर्ष बनाई गई थी? तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, nineteen eighty three, nineteen eighty three को बनाई गई थी। प्रथम नेशनल हेल्थ पॉलिसी जो बनाई गई थी वो उन्नीस सौ तिरासी में बनाई गई थी। क्वेश्चन नंबर तीन है आपकी स्क्रीन पर, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। देखिए क्वेश्चन को पढ़ें, समझें, उसके बाद ही आंसर दें, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। ग्रामीण क्षेत्रों में संपूर्ण विकास के लिए प्रथम पंचवर्षीय योजना किस वर्ष या किस दौरान बनाई गई है? During which the first five year plan was made for the overall development of rural areas. देखिए R H S post basic B S C nursing entrance exam दो हज़ार सोलह में पूछा गया क्वेश्चन है। तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। तो जल्दी से बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट बॉक्स में आंसर दिया करें, जिससे आप ही का फ़ायदा रहता है। जितना ज़्यादा आप बार बार इसे लिख कर आंसर देंगे उतना ही आपका कंफर्म होगा, अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा।
ठीक है, क्योंकि किसी भी चीज़ को अगर आप बार बार लिखते हैं, ठीक है, तो वो अच्छी तरह से माइंड में सेटअप हो जाती है, ठीक है, कि वो चीज़ याद हो जाती है, काफ़ी समय तक याद रहती है। तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए ऑप्शन सी यहाँ पे राइट होगा, नाइनटीन फिफ्टी वन, उन्नीस सौ इक्यावन में ग्रामीण क्षेत्रों में संपूर्ण विकास के लिए जो प्रथम पंचवर्षीय योजना थी, आपको सभी को पता होना चाहिए जो प्रथम पंचवर्षीय योजना थी वो किस दौरान लागू हुई या किस दौरान बनाई गई थी, तो उन्नीस सौ इक्यावन के दौरान बनाई गई थी। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं explain. First five year plan was, ठीक है, जो प्रथम पंचवर्षीय योजना थी वो उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन के बीच में लागू की गई थी। First five year plan was nineteen fifty one to nineteen fifty six and last five year plan twelfth was दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह के बीच। जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह तक चली थी, यानी कि दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह तक चली थी। वर्तमान में फर्स्ट जनवरी दो हज़ार पंद्रह, वर्तमान में एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह से फाइव ईयर प्लान को नीति, अर्थात नीति जो आ, इसका जो फुल फॉर्म होता है एन I T I, ठीक है, नीति का जो पूरा नाम है वो National Institute for Transforming India है, National Institute for Transforming India, ठीक है। जो ये नीति आयोग है इसका पहले नाम क्या था, योजना आयोग नाम था, ठीक है। इसको चेंज कर दिया गया दो हज़ार पंद्रह से, इसे चेंज करके क्या कर दिया गया था, इसे नीति आयोग कर दिया गया था, National Institute for Transforming India. आयोग में टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन व कैपेसिटी बिल्डिंग पर फोकस करने के लिए इमर्जिंग थिंक टैंक में कन्वर्ट कर दिया गया, इमर्जिंग थिंक टैंक में कन्वर्ट कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर चार है आपकी स्क्रीन पर, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। क्वेश्चन को पढ़ लें उसके बाद ही आंसर दें। देखिए कई बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। Which committee is also known as the health survey and development committee, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। देखिए जल्दबाजी ना करें, आंसर इत्मीनान से दें, अच्छे से पहले क्वेश्चन को पढ़ लें उसके बाद ही आंसर दें। किस समिति को स्वास्थ्य सर्वेक्षण एवं विकास समिति के नाम से जाना जाता है? Which committee is also known as the health survey and development committee. देखिए D S S B nursing officer अगस्त दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया क्वेश्चन है और ये R U H S M S C nursing entrance exam दो हज़ार तेरह और चौदह में पूछा गया क्वेश्चन है। तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, ऑप्शन बी राइट है, भोर कमेटी, ठीक है, भोर कमेटी, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं।
भोर कमेटी को health survey and development committee के नाम से भी जानते हैं। जो भोर कमेटी थी इसको हम हेल्थ सर्वे और डेवलपमेंट कमेटी के नाम से भी जानते हैं। अगला पॉइंट है कि इसे भारत सरकार ने उन्नीस सौ तैंतालीस में हेल्थ सिस्टम की मौजूदा स्थिति का आकलन करने एवं भविष्य में विकास के लिए सिफारिश करने के लिए बनाया गया था। इसे भारत सरकार, जो भोर कमेटी थी, इसे भारत सरकार ने उन्नीस सौ तैंतालीस में हेल्थ सिस्टम की मौजूदा स्थिति का आकलन करने एवं भविष्य में विकास के लिए सिफारिश के लिए बनाया गया था। ठीक है, अगला पॉइंट है कि इस submitted its focus report in nineteen forty six into four volumes. Question number पाँच है आपकी स्क्रीन पर, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। वेरी सिंपल क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा जाता है क्वेश्चन। ठीक है, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। World health day is celebrated on, observed या फिर सेलिब्रेटेड ऑन, बताएं क्या होगा इसका right answer. World health day, विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? सभी को पता होगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा जाता है क्वेश्चन, चाहे जो एग्जाम हो, चाहे वो मेडिकल का हो या फिर नॉन मेडिकल का हो। ठीक है, बहुत ही पूछा जाता है क्वेश्चन। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, सात अप्रैल। ठीक है, सात अप्रैल। अब यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। World diabetes day is celebrated on, World diabetes day is celebrated on, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ठीक है, ये दिवस है, कौन सा दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, तो ये दिवस बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं, एक दो तो क्वेश्चन में आने आने हैं। World diabetes day in celebrated on, बताएं विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। तो देखिए फोर्टीन नवंबर, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, चौदह नवंबर को वर्ल्ड डायबिटीज़ डे मनाया जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं। World diabetes day celebrated on fourteen November, World diabetes day celebrated on fourteen November. अगला पॉइंट है, इस it is celebrated to mark the birthday of birthday of man who co discovered insulin Frederick Banting in nineteen twenty two along with Charles Best. अब यहाँ पे भी हिंदी में भी देख लेते हैं कि चौदह नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है या उस व्यक्ति के जन्मदिन जन्मदिन को या जन्म दिवस को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। कौन सा व्यक्ति था जिसके लिए मतलब ये आपका मधुमेह दिवस मनाया जाता है, किसकी याद में मनाया जाता है? तो देखिए जिसने उन्नीस सौ बाईस में चार्ल्स बेस्ट के साथ इंसुलिन अर्थात जो फ्रेडरिक बैंटिंग थे इन्होंने खोज की थी। ठीक है, या उस व्यक्ति के जन्म को जन्मदिन को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है जिसने उन्नीस सौ बाईस में चार्ल्स बेस्ट के साथ इंसुलिन की खोज की थी, अर्थात फ्रेडरिक बैंटिंग ने। क्वेश्चन नंबर सात है आपकी स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। देखिए बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, जितने भी क्वेश्चन हैं वेरी सिंपल हैं, तो जल्दी से आंसर दिया करें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। International women's day celebrated on celebrated on बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और पूछे भी बहुत ज़्यादा जाते हैं क्योंकि लोगों को कन्फ्यूजन बहुत हो जाता है इसमें। International women's day is celebrated on AIIMS Raipur, ठीक है। सेट नंबर दो staff Nurse अगस्त दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया क्वेश्चन है, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। और देखिए R M L Delhi staff nurse दो हज़ार ग्यारह में पूछा गया क्वेश्चन है, तो गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। International women's day is celebrated on, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए सभी को पता है कि आठ मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लें। सबसे पहला महिला दिवस अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ नौ में न्यूयॉर्क में मनाया गया था। जो सबसे पहला जो मनाया गया था महिला दिवस वो अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ नौ में न्यूयॉर्क में मनाया गया था। और उन्नीस सौ दस में लुइस जीट्स ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का प्रस्ताव रखा था। उन्नीस सौ दस में लुइस जीट्स ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का प्रस्ताव रखा। उसके बाद प्रथम बार, ठीक है, उसके बाद प्रथम बार आठ मार्च उन्नीस सौ चौदह को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया। तब से आज तक बराबर हर बार आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। इंटरनेशनल, ठीक है, महिला दिवस जो आपको वुमेन्स डे मनाया जाता है वो आपको आठ मार्च को मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर एट है आपकी स्क्रीन पर, राइट आंसर गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें उसके बाद ही आंसर दें, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। एक पेशेंट को प्री ऑपरेटिव पीरियड में अड़तालीस आवर के लिए इनड्वेलिंग यूरिनरी कैथेटर है। एक वीक बाद रिविजिट पर उसे यू टी आई है या इन्फेक्शन क्या कहलाता है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। एक पेशेंट को प्री ऑपरेटिव पीरियड में अड़तालीस घंटे के लिए इन इनड्वेलिंग यूरिनरी कैथेटर है और एक वीक के बाद उसे पता चलता है, रिविजिट जब किया जाता है तो उसे पता चलता है कि यू टी आई भी है, ठीक है, या इन्फेक्शन क्या कहलाता है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें।
तो देखिए इंट्रोजेनिक यू टी आई है, ठीक है, इंट्रोजेनिक यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, इंट्रोजेनिक यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट है। और देखिए पूछा भी गया है G M C H Chandigarh staff nurse में पूछा गया दो हज़ार पंद्रह में। अब यहाँ पे हम एक्सप्लेन देख लेते हैं कि iatrogenic physician induced infection, iatrogenic physician induced infection से तात्पर्य है कि हेल्थ वर्कर द्वारा किए जाने वाले थेराप्यूटिक डायग्नोस्टिक प्रोसीड्यूर, मेडिकल या सर्जिकल इंटरवेंशन की कॉम्प्लिकेशन से होने वाला इन्फेक्शन होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपके स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, क्वेश्चन को पढ़ लें उसके बाद ही आंसर दें, ठीक है। क्वेश्चन को पहले अच्छे से समझ लें कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्योंकि बहुत से लोग क्वेश्चन जब इंग्लिश में क्वेश्चन होते हैं तो बहुत से लोगों को इंग्लिश पढ़ने में प्रॉब्लम्स होती है, तो वो इंग्लिश पढ़ नहीं पाते और उसका सटीक प्रश्न क्या बोल रहा है, प्रश्न का मतलब क्या है, वो उसे नहीं निकाल पाते हैं, अपनी भाषा में उसे समझ नहीं पाते हैं, तो उल्टा सीधा आ, उल्टा सीधा आंसर करके चले आते हैं, वहाँ पे टिक करके चले आते हैं और बड़े खुश होते हैं कि हमने तो सही किए, मेरे इतने सही हैं, मेरे इतने सही हैं। लेकिन जब फाइनल जब रिजल्ट आता है, जब आंसर की जारी होती है, ऑफिशियल आंसर की जारी होती है, तब पता चलता है कि यार सब माइनस हो गया, सब कुछ गलत हो गया, ठीक है। तो ये बिल्कुल भी ना करें, पहले क्वेश्चन को पढ़ लें, समझ लें, उसके बाद ही आंसर दें। तो क्वेश्चन है infection that occurs as a result of a therapeutic or diagnostic procedure is called. Question कह रहा है कि चिकित्सकीय या नैदानिक प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप होने वाले संक्रमण को क्या कहा जाता है। देखिए AIIMS Jodhpur nursing staff grade first में पूछा गया क्वेश्चन है दो हज़ार अठारह में। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें, ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। तो देखिए ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, iatrogenic infection, option B right है, इंट्रोजेनिक इन्फेक्शन। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे दस है आपके स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर दिया जा सकता है। The medical termination of pregnancy act M T P, ठीक है, जो एम टी पी है medical termination of pregnancy act, ये कब लागू किया गया था, किस वर्ष लागू किया गया था, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। वाज पास्ड या फिर इनेक्टेड इन the year, ठीक है, कब पास किया गया था या फिर किस वर्ष पारित हुआ था, ठीक है, किस वर्ष सक्रिय हुआ था, तो बताएं क्या होगा। देखिए J I P M E R staff nurse दो हज़ार सत्रह में पूछा गया क्वेश्चन है, तो गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। देखिए सभी को पता है कि नाइनटीन सेवेंटी वन में लागू किया था, उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है। जो एम टी पी जो प्रेगनेंसी एक्ट है, मेडिकल टर्मिनेसी मेडिकल टर्मिनेशन जो ऑफ प्रेगनेंसी एक्ट है वो उन्नीस सौ इकहत्तर में लागू हुआ था। हम यहाँ पे एक्सप्लेन देख लेते हैं। मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी अर्थात M T P act Indian parliament में उन्नीस सौ इकहत्तर में पास हुआ था, ठीक है। इंडियन पार्लियामेंट में, संसद में उन्नीस सौ इकहत्तर में पास हुआ था और एक अप्रैल उन्नीस सौ बहत्तर अर्थात except Jammu and Kashmir where it become effective from one November उन्नीस सौ छिहत्तर से प्रभावी हुआ था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर है, राइट आंसर बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। क्वेश्चन वही है, थोड़ा बहुत चेंजेस हैं और बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। The medical termination of pregnancy act came into force in the year, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। देखिए Safdarjung hospital Delhi nursing officer दो हज़ार अठारह में पूछा गया क्वेश्चन है, तो बताएं क्या होगा इसका right answer. The medical termination of pregnancy act came into force in the year, Safdarjung hospital Delhi nursing officer दो हज़ार अठारह में पूछा गया क्वेश्चन है। तो देखिए ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, नाइनटीन सेवेंटी टू, ठीक है, नाइनटीन सेवेंटी टू आप ऑप्शन आपका सी राइट होगा।